हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों UPsssc की वेबसाइट पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन जारी किया गया। जैसा कि आप कई दिनों से सुन रहे थे कि उत्तर प्रदेश में जो पीईटी परीक्षा है वो लागू की गई है, लेकिन उसके लिए जो ऑनलाइन आवेदन है वो कब से शुरू होंगे, तो उसी को लेकर के ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इसके ऑनलाइन कब से शुरू होंगे, लास्ट डेट क्या है और इसका सिलेबस क्या रहने वाला है, इसकी फ़ीस कितनी होगी, तो ये सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और दोस्तों ये जो नोटिफिकेशन है वो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहां से आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए देखते हैं इस नोटिफिकेशन में क्या है। सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे ऑनलाइन आवेदन, यानी जो रजिस्ट्रेशन प्रारंभ होने की तिथि है वो है पच्चीस पाँच दो हज़ार इक्कीस, यानी पच्चीस मई से जो आवेदन है वो शुरू हो जाएंगे। और जो शुल्क जमा करने जमा करना प्रारंभ कब से होगा, तो वो भी पच्चीस पाँच दो हज़ार इक्कीस से हो जाएगा। इसकी जो अंतिम तिथि है वो कितनी है, तो लास्ट डेट ध्यान रखनी है इक्कीस छः दो हज़ार इक्कीस। अंतिम जो संशोधन है वो कब होगा, यानी आवेदन में संशोधन की अंतिम तिथि कब है, तो वो अट्ठाईस छः दो हज़ार इक्कीस है। तो ये यहाँ पर आप देख सकते हैं। आगे देखते हैं दोस्तों, ये नोटिफिकेशन काफ़ी ज़्यादा लंबा है, तो इसलिए जो भी इंपॉर्टेंट बातें हैं वो इस वीडियो में आपको बताएंगे, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा तो इसे आप खुद पढ़िएगा। यहाँ पर देखेंगे, अब देखिए यहाँ पर आपको देखना है कि आयोग की परिधि में आने वाले पद कौन-कौन से हैं। तो देखेंगे उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की परिधि में आने वाले पदों का विवरण। तो यहाँ पर आप देखेंगे समूह गा से निम्न समूह गा के, समूह खा से निम्न समूह गा के ऐसे समस्त सीधी भर्ती वाले पदों के संबंध में, यानी समूह खा से जो नीचे के पद होंगे जो समूह गा के अंतर्गत आते हैं और उसके अंतर्गत सचिवालय के पद भी आते हैं, राज्य सरकार द्वारा स्थापित या नियंत्रित किसी बोर्ड या निगम या किसी कानूनी निकाय में समूह गा के पदों पर भी लागू होंगे। ठीक है, तो समूह गा के जो पद होंगे उस पर ये लागू होगा। आगे देखेंगे, अब यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो पीईटी है वो किसके लिए लागू होगी। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वेतन बैंड यहाँ पर दिया गया है। वेतन बैंड बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ, ग्रेड पे उन्नीस सौ एवं इससे अधिक, किंतु वेतन बैंड टू और जो दिया गया है तिरानवे सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ, ग्रेड पे छियालीस सौ से कम, यानी जो पीईटी परीक्षा है वो आपकी उन्नीस सौ से ग्रेड पे के ऊपर की जो पोस्ट होगी और जो छियालीस सौ से ग्रेड पे के नीचे की पोस्ट होगी, तो उसके बीच में ये पीईटी परीक्षा कराई जाएगी। ठीक है, आगे देखते हैं शैक्षिक अहर्ता यहाँ पर लिखी है। तो शैक्षिक अहर्ता इसमें क्या होगी, तो हाई स्कूल या समकक्ष और या फिर उससे अधिक की जो भी आपकी शैक्षिक अहर्ता है वो यहाँ पर आपकी लागू होगी। ठीक है, आगे देखते हैं, आयु सीमा यहाँ पर दी गई है, तो आयु सीमा 18 वर्ष या 21 वर्ष और जो मैक्सिमम है वो आपकी यहाँ पर 40 वर्ष रहेगी। आगे बढ़ते हैं। आरक्षण यहाँ पर दिया गया है, तो आरक्षण वही रहेगा जो वर्तमान में है और यहाँ पर जो 10% ई डब्ल्यू एस का रहता है वो भी यहाँ पर रहेगा। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर जो आप देख सकते हैं कि जो परीक्षा की तिथि है वो हमने अभी आपको बताई कि परीक्षा की तिथि प्रारंभिक अहर्ता परीक्षा 2021 की तिथि आयोग की वेबसाइट के माध्यम से यथा समय सूचित किया जाएगा। ठीक है, तो अभी परीक्षा की तिथि यहाँ पर जारी नहीं की गई है तो वो यहाँ पर बताई जाएगी। आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ यहाँ पर आपको देखना है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, स्कोर यानी प्रारंभिक अहर्ता परीक्षा जो है उसका स्कोर। देखिए प्रारंभिक अहर्ता परीक्षा में प्रतिभाग करने वाले अभ्यर्थियों का स्कोर परीक्षा परिणाम आयोग की वेबसाइट पर अपलोड किए जाने की तिथि से 1 वर्ष तक मान्य होगा। तो ये यहाँ पर आपको अच्छे से ध्यान रखना है। जो पीईटी परीक्षा होगी उसका जो स्कोर है वो 1 वर्ष के लिए ही मान्य होगा। यहाँ पर दिया गया है कि प्रारंभिक अहर्ता परीक्षा में प्रतिभाग करने वाले अभ्यर्थियों का जो स्कोर है वो परीक्षा परिणाम आयोग की वेबसाइट पर अपलोड किए जाने की तिथि से 1 वर्ष तक मान्य होगा। तो आपका जिस दिन रिजल्ट आएगा उस दिन से 1 वर्ष तक के लिए ये मान्य होगा। आगे देखते हैं, ये यहाँ पर आवेदन भरने की जो प्रक्रिया है वो दी गई है, तो इसे आप पढ़िएगा। आगे बढ़ते हैं। ये सारी चीज़ें जो घोषणा पत्र है, ये फीस पेमेंट से रिलेटेड, ये सारी चीज़ें आपको देखनी है। अब यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि फ़ीस कितनी यहाँ पर रहेगी। तो देखिए अनारक्षित यानी सामान्य के लिए एक सौ साठ रुपये जो है वो शुल्क है और पच्चीस रुपये ऑनलाइन प्रक्रिया शुल्क है, तो कुल मिलाकर के एक सौ पचासी रुपये। अन्य पिछड़ा वर्ग की यहाँ पर एक सौ पचासी रुपये रहेगी। अनुसूचित जाति की यहाँ पर 95 यानी पचानवे रुपये रहेगी। जो अनुसूचित जनजाति है उसकी भी यहाँ पर पचानवे रुपये है और विकलांगजन हेतु यहाँ पर पच्चीस रुपये फीस की गई है। आगे बढ़ते हैं। ये सारी चीज़ें आपको खुद पढ़ना है, काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा अगर हम इसे पढ़ते हैं तो। यहाँ पर अब हम देखेंगे सिलेबस इसका क्या है। देखिए ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है, सिलेबस के अकॉर्डिंग ही आपको पढ़ना है। देखिए पीईटी का सिलेबस क्या है, तो सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे प्रश्नों की संख्या। तो 100 प्रश्न होंगे इस परीक्षा में। जैसा कि पहले भी हमने आपको बताया था, इसका जो नोटिफिकेशन है वो पहले जारी किया गया था, तो उसमें भी आपने आपको बताया था कि जो प्रश्नों की संख्या वो 100 रहेगी और जो पूर्णांक है वो भी आपका 100 रहेगा, यानी परीक्षा 100 अंकों की ही कराई जाएगी। समय कितना रहेगा, तो 2 घंटे का इसमें समय रहेगा। अब इसमें सिलेबस क्या है, कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं, तो देखिए भारतीय इतिहास, भारतीय इतिहास जो है वो 5 अंकों की पूछी जाएगी और 5 ही इसके क्वेश्चन होंगे। ठीक है, यहाँ पर ये टॉपिक वाइज दिए गए हैं कौन-कौन से टॉपिक हैं, जिसे आप देखिएगा। आगे देखेंगे अगला जो सब्जेक्ट है वो है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। इससे भी पाँच अंक पूछे जाएंगे जो कि पाँच नंबर के होंगे, पाँच क्वेश्चन हैं। तो यहाँ पर भी इसके टॉपिक दिए गए हैं, ये सारे आप देखना है। आगे है भूगोल, तो भूगोल भी यहाँ पर पाँच अंकों का रहेगा, ये यहाँ पर टॉपिक दिए गए हैं। आगे बढ़ते हैं, आगे है भारतीय अर्थव्यवस्था यानी इंडियन इकोनॉमी, ये भी पाँच अंकों का पूछा जाएगा। अगला जो सब्जेक्ट है वो है भारतीय संविधान एवं लोक प्रशासन, तो ये भी आपका पाँच अंकों का पूछा जाएगा। आगे देखते हैं सामान्य विज्ञान, तो ये भी यहाँ पर आपका पाँच अंकों का पूछा जाएगा। और अगला जो सब्जेक्ट है वो है प्रारंभिक अंक गणित, तो ये भी यहाँ पर आपका पाँच अंकों का पूछा जाएगा। अगला है सामान्य हिंदी, सामान्य हिंदी भी आपकी पाँच अंकों की पूछी जाएगी। आगे बढ़ते हैं समसामयिकी, अब यहाँ पर आपको अच्छे से ध्यान रखना है दोस्तों। जो समसामयिकी है यानी करंट अफेयर, ये आपकी दस नंबर की यहाँ पर पूछी जाएगी, यानी दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि दस अंकों के होंगे। और अगला जो सब्जेक्ट है वो है सामान्य जागरूकता यानी जनरल अवेयरनेस, और इसके भी यहाँ पर सब्जेक्ट जो टॉपिक हैं वो दिए गए हैं, तो ये भी यहाँ पर दस अंकों की पूछी जाएगी। अब दोस्तों जो यहाँ पर करंट अफेयर का रोल है वो यहाँ पर इस एग्ज़ाम में काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पर अगर देखा जाए तो करंट अफेयर जो है वो दस अंकों की पूछी जाएगी, लेकिन यहाँ पर जो सामान्य जागरूकता है इसके भी मैक्सिमम जो टॉपिक हैं वो करंट अफेयर से ही रिलेटेड हैं। तो कुल मिलाकर के हम ये कह सकते हैं कि करंट अफेयर यहाँ पर बीस अंकों की पूछी जाएगी। और इसके लिए हमने आपको पहले भी बताया था कि आपको इस चैनल के माध्यम से यूपी करंट अफेयर का डेली जो डेली करंट अफेयर का वीडियो है वो उपलब्ध कराया जाता है, तो आप उस वीडियो को रेगुलर देखिए, क्योंकि ये उत्तर प्रदेश की पीटी परीक्षा है, तो निश्चित रूप से यहाँ पर जो उत्तर प्रदेश करंट अफेयर के क्वेश्चन है वो पूछे जाएंगे। और जो उत्तर प्रदेश करंट अफेयर का मैं वीडियो रेगुलर लाता हूँ उसमें उत्तर प्रदेश करंट अफेयर के साथ साथ ऑल वर्ल्ड एंड इंडिया के जो करंट अफेयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं वो उसमें शामिल करते हैं, तो इसलिए वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो आपको अच्छे से देखना है रेगुलर। अब यहाँ पर आप देखेंगे जो सामान्य जागरूकता नीचे वाला सब्जेक्ट है, यहाँ पर भी जितने मैक्सिमम टॉपिक हैं उसको लेकर भी हम डेली डिस्कस करते हैं। जैसे देश, राजधानी, मुद्रा, तो अगर किसी भी देश से रिलेटेड कोई क्वेश्चन होता है तो उसकी राजधानी क्या है, उसकी मुद्रा क्या है और उसके राष्ट्र अध्यक्ष कौन है, यानी प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर कौन है, तो ये हम उसमें बताते हैं आपको। यहाँ पर आप देखेंगे राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय दिवस, तो जो इम्पोर्टेंट डे होते हैं वो भी हम आपको उस वीडियो में डिस्कस करते हैं। नीचे है विश्व संगठन एवं उनके मुख्यालय, तो कोई भी संगठन या कोई भी जो संस्था होती है, जैसे विश्व स्वास्थ्य संगठन है, यूने यूनेस्को है, विश्व बैंक है, तो इससे ये जो विश्व संगठन है इससे रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आता है तो उससे संबंधित उसकी स्थापना कब हुई है, उसका हेडक्वार्टर कहाँ पर और उसके जो प्रेसिडेंट है वो कौन है, तो उस वीडियो में हम कवर करते हैं। इसलिए जो मैक्सिमम टॉपिक है आप यहाँ पर देख सकते हैं वो करंट अफेयर से ही रिलेटेड है, तो इसलिए करंट अफेयर का वीडियो आप रेगुलर देखिए, यहाँ पर करंट अफेयर का रोल काफ़ी ज़्यादा है। अगला जो सब्जेक्ट है वो है अपठित हिंदी गद्यांश का विवेचन एवं विश्लेषण, ये यहाँ पर 10 अंकों का पूछा जाएगा, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। आगे देखेंगे तालिका की व्याख्या एवं विश्लेषण, तो ये भी यहाँ पर 10 अंकों का पूछा जाएगा। तो ये था यहाँ पर पूरा सिलेबस पीईटी का। और यहाँ पर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बात आपको अच्छे से ध्यान रखनी है वो ये है कि प्रत्येक गलत उत्तर हेतु 1/4 अंक की कटौती की जाएगी, तो इसमें माइनस मार्किंग आपकी रहेगी 1/4, तो ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है। तो दोस्तों ये था पूरा नोटिफिकेशन पीईटी परीक्षा का। तो यहाँ पर हमने काफ़ी डिस्कस किया। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया हो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और दोस्तों ये नोटिफिकेशन आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगा, उसकी लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.